गाइस, धरती पर सबसे पुरानी चीज क्या थी? वैज्ञानिकों में इस बात को लेकर सालों से बहस होती रही है, लेकिन वैज्ञानिकों ने अब इस दिशा में नई खोज करने का दावा किया है। वैज्ञानिकों ने बताया कि धरती पर सबसे पुराने जीवाश्म की तलाश कर ली गई है। वैज्ञानिकों ने ऐसे जीवाश्म की खोज की है जिसे काफी पुराना माना जा रहा है। वर्जीनिया टेक यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों द्वारा जिन जीवाश्म की खोज की गई है वो Transsic युग के बताए जा रहे हैं। एक टीम ने एरिजोना में अपनी तरह का सबसे पुराना पहला Transsic युग का सिसिलियन जीवाश्म खोजा है। Transsic युग दो सौ बावन मिलियन वर्ष पहले के कालखंड को कहा जाता है, जो कि दो सौ एक मिलियन वर्ष पहले ही खत्म हो गया था, जिसके बाद जुरासिक युग आया था। यानी Transsic युग जुरासिक युग से भी पहले का युग है। लिहाजा वैज्ञानिकों की इस खोज को विज्ञान की दुनिया में काफी अहमियत दी जा रही है। इस खोज को लेकर वैज्ञानिकों में नई हलचल बढ़ गई है। गाइस, नई खोज को वैज्ञानिकों का चमत्कार भी बताया जा रहा है, क्योंकि साइंस जर्नल नेचर में प्रकाशित हुए एक अध्ययन से कहा गया था कि इससे पहले सिर्फ दस सिसिलियन जीवाश्म की खोज की गई थी, जो शुरुआती जुरासिक काल के थे, लेकिन ये जीवाश्म उससे भी पहले के हैं। जुरासिक काल में Dinasour की खोज की गई थी। नई स्टडी में बताया गया कि सबसे पुराने जीवाश्म की खोज नए सबूतों को हासिल करने की दिशा में काफी अहम उपलब्धि है। ये जीवाश्म विज्ञान और विकासवाद के लिए अनसुलझे और बड़े सवालों का हल करने की राह प्रस्तुत करते हैं। आने वाले समय में जीवाश्मों पर अनुसंधान करने वाले वैज्ञानिकों को इस खोज से काफी मदद मिल सकेगी। वैज्ञानिकों के मुताबिक सिसिलियन जीवाश्म बहुत ही दुर्लभ होते हैं और वे खोज अभियान के दौरान तब अचानक ही मिल जाते हैं जब जीवाश्म विज्ञानी अन्य किस्म के जानवरों के जीवाश्मों की खोज कर रहे होते हैं। लिहाजा वैज्ञानिक इसे अनोखी खोज बता रहे हैं। वैज्ञानिक इस खोज को भविष्य के लिए काफी अहम मान रहे हैं। वैज्ञानिकों के मुताबिक हर कालखंड के मुताबिक जीवाश्म अपने अपने रूप बदलता है। पहले के जीवाश्म और अब के जीवाश्म में काफी फर्क होता है। मॉडर्न दौर के जीवाश्म में कई अंग होते हैं। वे कॉम्पैक्ट बुलेट की आकार की खोपड़ी वाले बेलनाकार होते हैं। वे कीड़े और कीड़े जैसी चीजों का शिकार की तलाश में रहते हैं। वे वे पत्तों के ढेर या मिट्टी में दबे होते हैं। वे इसी तरह से अपना जीवन सुरक्षित रखते हैं। गाइस, आपको इस Transsic युग के जीवाश्म के बारे में जानकर कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही अमेजिंग facts के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें।